आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। HPSSC का ये जो प्रीवियस पेपर है ये हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस करेंगे और आज हम एच पी जी के का सेक्शन डिस्कस करेंगे। आने वाले कल कौन सा सेक्शन डिस्कस करें जल्दी से आप कमेंट करके बता दीजिए। आपकी रिकमेंडेशन पर भी पर ही जो है वो अगला सेक्शन डिस्कस किया जाएगा। तो 106 से हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर पूछा गया है sex ratio of Himachal Pradesh as per census 2011 is, तो 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात पूछा है। देखिए 2011 की जब जनगणना हुई थी तो उस टाइम हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात था 972। एक्चुअली में ये 972 था, परंतु यहाँ पर 972 ना देकर 974 दिया है, तो इसको हम ऑप्शन बी मानकर चलेंगे। परंतु एग्जैक्टली आप याद रखें कि ये सेक्स रेशो जो है वो 972 है 2011 की जनगणना के अनुसार। इसी तरह अगर हम बात करें कि हिमाचल की डेंसिटी कितनी है तो डेंसिटी 123 है। ये सब चीज़ें आपको अब याद हो जानी चाहिए। और अगर हम आप बात करें कि डिसेनियल ग्रोथ रेट कितनी थी 2001 से लेकर 2011 के बीच में, तो वो थी 12.94%। तो ये सब आपको याद रखना है यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काफ़ी अच्छा और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। Prior to snow leopard the state animal of Himachal Pradesh was, तो हिम तेंदुए से पहले हिमाचल प्रदेश का जो राज्य पशु था वो कौन सा था? आपको पता है अभी प्रेजेंटली हमारा जो स्टेट एनिमल है वो है स्नो लेपर्ड, यानी कि हिम तेंदुआ हमारा प्रेजेंटली जो है वो क्या है, स्टेट एनिमल है। इससे पहले जो था वो कौन सा होता था? इससे पहले जो था वो मस्क डियर यानी कि कस्तूरी मृग हुआ करता था। ऑप्शन बी सही आंसर है। ये क्वेश्चन हमने Giriraj पत्रिका में भी डिस्कस किया था काफ़ी टाइम पहले। तो मस्क डियर जो था इससे पहले हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल हुआ करता था। यहाँ से हम और क्या क्या जान सकते हैं? यहाँ से पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे कब मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस कब मनाया जाता है। तो ये ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर, तेईस अक्टूबर को जो है ये मनाया जाता है। अब आपको एक और चीज़ पता होनी चाहिए, क्योंकि अभी फॉरेस्ट exam का भी, फॉरेस्ट गार्ड का exam भी कंडक्ट करवाया जाएगा, तो हो सकता है उसमें इस तरह का कुछ पूछ लिया जाए। अलग अलग स्टेट्स के आपको स्टेट एनिमल पता होने चाहिए। तो ज़्यादा तो ऐसे तो बहुत सारे स्टेट्स हैं, इन सभी के तो आप याद नहीं रख पाएंगे, परंतु कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट्स के आप याद रखिए। जैसे कि पहला तो अपना हिमाचल हो गया, इसका तो आपको याद रखना है कि स्नो लेपर्ड इसका स्टेट एनिमल है। हिमाचल के साथ हरियाणा भी लगता है, तो हरियाणा का जो स्टेट एनिमल है वो है ब्लैक बक। ब्लैक बक यहाँ का स्टेट एनिमल है। और पंजाब की बात करें तो पंजाब का जो स्टेट एनिमल है वो भी ब्लैक बक ही है। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड का जो स्टेट एनिमल है वो है alpine musk deer. Alpine musk deer जो है वो उत्तराखंड का है। और लद्दाख की बात करें तो लद्दाख का स्टेट एनिमल जो है वो स्नो लेपर्ड ही है। और जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर का जो स्टेट एनिमल है वो है कश्मीरी स्टैग, जिसको हंगुल भी कहा जाता है। तो कश्मीरी स्टैग, हंगुल हो गया, स्नो लेपर्ड हो गया, ये सभी आप अलग अलग स्टेट्स के बारे में याद रखिए। 108 में पूछते हैं Narsingh Tibba lies in which district of Himachal Pradesh. हमने पढ़ा है कि नरसिंह टिब्बा कहाँ पर है, ये चंबा में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है, चंबा में स्थित है। गौरी देवी का टिब्बा कहाँ पर स्थित है? गौरी देवी का टिब्बा भी चंबा में ही स्थित है।
सित्तीधार कहाँ पर है? सित्तीधार जो है ये भी कुल्लू में पड़ती है और सोलांग जो है ये भी कुल्लू में है। एनिमल पास कहाँ पर है? एनिमल पास भी कुल्लू में है। श्रीखंड की बात करें तो ये भी कुल्लू में है। तो यहाँ से दो हमने चंबा के और कुछ हमने कुल्लू के जाने, तो ये सब आप याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन में पूछते हैं which river in Himachal Pradesh is fed by river fed by glacier Bara Bhangal. तो ऐसी हिमाचल प्रदेश की कौन सी नदी है जो बड़ा भंगाल हिमनद से पानी मिलता है जिसको? तो ऐसी हिमाचल की कोई नदी जिसको बड़ा भंगाल से पानी मिलता है वो कौन सी है? तो आपको डिटेल में अगर पता है तो option D none of the सही है, क्योंकि रावी नदी ऐसी है जिसको बड़ा बंगाल से पानी मिलता है। अब रावी नदी को जो है वो बड़ा बंगाल से पानी मिलता है। अब रावी नदी के बारे में और क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहले तो पूछ लिया जाता है कि रावी नदी का वैदिक नाम क्या है। रावी नदी का जो वैदिक नाम है वो है पुरशानी। रावी नदी की सहायक नदियाँ पूछ ली जाती हैं। तो रावी की जो इम्पोर्टेंट सहायक नदियाँ हैं वो कौन कौन सी हैं? एक तो भादल हो गया, एक सिहुल हो गया, इसके अलावा तंतगिरी हो गया, बुधिल हो गया, चीरचुंद नाला हो गया, ये कुछ इसकी इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ हैं। अब ये भी इसकी सहायक नदियों के बारे में हो गया। अगर हम चेनाब नदी की बात करें तो चेनाब नदी जो है, पहले तो ये चंद्रभागा नदी कहलाती है। चंद्रा और भागा दो अलग अलग नदियाँ हैं। चंद्रा और भागा तांडी नामक स्थान पर मिलती हैं, फिर ये चंद्रभागा कहलाती हैं। फिर जैसे जैसे ये आगे बढ़ती जाती हैं, ये चंबा में पहुँचते पहुँचते जो है वो चेनाब नदी के नाम से जाने जाने लगती हैं। चंद्रभागा कहाँ पर मिलती हैं? तांडी में मिलती हैं, ये याद रखना है यहाँ से। तो ये दो नदियाँ होगी, एक तो चेनाब नदी जिसको चंद्रभागा भी कहते हैं, दूसरी रावी नदी जिसको वैदिक नाम में पुरसानी कहते हैं। इन दोनों के बारे में याद रखें। आगे पूछते हैं which of the following Kangra rulers were contemporary of Jahangir. तो कांगड़ा के ऐसे कौन से शासक थे जो जहांगीर के समकालीन थे? अब कांगड़ा के कोई ऐसे शासक जो जहांगीर के समकालीन थे वो थे राजा त्रिलोकचंद। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। राजा त्रिलोकचंद जो था वो जहांगीर के समकालीन थे। कई बार पूछ लिया जाता है कि कांगड़ा किले के पहले मुगल किलेदार कौन थे? तो कांगड़ा किले के पहले मुगल किलेदार थे नवाब अली खान। कांगड़ा किले के अंदर मस्जिद किसने बनवाई थी? तो कांगड़ा किले में जो था वो मस्जिद बनवाई गई थी जहांगीर के द्वारा। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जहांगीर जब अपनी पत्नी के साथ जो था वो धमेरी आया था। धमेरी यानी कि धमेरी जो है वो नूरपुर का प्राचीन नाम है। तो नूरपुर जब ये आए थे तो उस टाइम नूरपुर के राजा कौन थे? तो उस टाइम नूरपुर के राजा थे, राजा जो थे वो राजा जगत सिंह हुआ करते थे। इस टाइम जहांगीर ने अपनी पत्नी के साथ विजिट किया था। अभी exam में एक और क्वेश्चन पूछा गया था गुलेर के बारे में शाहजहां से रिलेटेड। वो क्वेश्चन क्या पूछा गया था? क्वेश्चन इस तरह से पूछा गया था कि शाहजहां ने शेर अफगान की उपाधि किसको दी थी, गुलेर के कौन से ऐसे राजा थे? तो गुलेर के राजा मानसिंह को जो था उनकी बहादुरी के लिए शाहजहां ने जो था वो शेर अफगान की उपाधि जो था वो दी थी।
तो ये सब क्वेश्चन आप याद रखिए अलग अलग शाहजहाँ के बारे में एक क्वेश्चन और दो तीन क्वेश्चन जहांगीर के बारे में। आगे क्वेश्चन में पूछा गया है who was the last Raja of Mandi state Mandi state के अंतिम राजा कौन थे? तो देखो, प्रथम राजा तो पूछे जाते हैं, अब इन्होंने अंतिम राजा पूछ लिए हैं। तो अंतिम राजा थे राजा जोगिंदर सिंह। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। ये जो जोगिंदर सिंह जोगिंदर सिंह जो था, ये मंडी के राजा थे अंतिम। ये 1925 से लेकर 1948 तक यहाँ के राजा रहे थे। और मंडी रियासत की स्थापना किसने की थी? मंडी रियासत की स्थापना जो था वो बाहू सेन के द्वारा की गई थी। और अगर पूछ लिया गया कि मंडी शहर की स्थापना किसने की थी तो मंडी शहर की स्थापना जो था वो राजा अजबर सेन ने की थी अराउंड अराउंड 1527 राजा अजबर सेन ने जो था वो भूतनाथ मंदिर भी बनवाया था। तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि भूतनाथ मंदिर कहाँ पर है? ये मंडी में स्थित है। मंडी शहर में राजा अजबर सेन ने ये मंदिर बनवाया था। अब देखो, एक क्वेश्चन से रिलेटेड हम चार या पाँच क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो टोटल मान लो अगर हम 20 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं तो अगर हम 20 को ना पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो मतलब एक वीडियो में हम 100 क्वेश्चन जो हैं वो डायरेक्टली इनडायरेक्टली डिस्कस कर रहे हैं। और यहीं से ना आपको काफ़ी हेल्प मिलती है। अब जो लोग रेगुलर वीडियो देख रहे हैं उनको तो पता है। आगे पूछा गया था first hydro electric station was commissioned for Chamba town in Chamba शहर के लिए पहली जल विद्युत परियोजना जो था वो कब अधिकृत की गई थी, इसको कब कमीशन किया गया था, इसको 1910 में कमीशन किया गया था। ऑप्शन ए सही आंसर है। जब 1910 में इसको कमीशन किया गया था उस टाइम चंबा के राजा थे राजा भूरी सिंह। तो राजा भूरी सिंह के बारे में एक बार एच एस मेन्स में क्वेश्चन पूछ लिया गया था। राजा भूरी सिंह की उपलब्धियाँ वहाँ पर पूछी गई थी, उनकी अचीवमेंट्स वहाँ पर लिखी गई थी। चार नंबर का ये क्वेश्चन था, सिक्सटी वर्ड्स के अराउंड आपको लिखना था, तो आपको बहुत ही सिलेक्टेड करके यहाँ पर लिखना था। एक तो आप ये लिख सकते थे कि इन्होंने जो था यहाँ पर चंबा का पहला हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो था इनके कार्यकाल के दौरान कमीशन हुआ था 1910 में। एक पॉइंट आपका ये बन गया। अगर आप चार पॉइंट लिख देते ना तो चार नंबर आपके पक्के थे। दूसरा पॉइंट आप ये लिख सकते थे कि इन्होंने भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना भी करवाई थी। कब करवाई थी? 1908 में इन्होंने भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना करवाई थी। तीसरा पॉइंट आप ये लिख सकते थे कि इन्होंने पहला जो विश्व युद्ध हुआ था उसमें इन्होंने अंग्रेजों की सहायता की थी। ये आपका तीसरा पॉइंट हो जाना था। और अगर आप फोर्थ पॉइंट की बात करें तो फोर्थ पॉइंट आप ये लिख सकते थे कि राजा भूरी सिंह को जो था वो 1906 में नाइटहुड की उपाधि भी जो था वो दी गई थी। तो ये आपके पास चार पॉइंट हो गए। ज़्यादा नहीं, दो तीन नंबर तो आपको इसमें आसानी से मिल सकते थे। अगर आप वर्ड्स को अच्छे से अरेंज कर पाते वहाँ पर तो आपको चार के चार नंबर भी आसानी से मिल जाते। तो इस तरह से हम थोड़ा मेंस के पेपर भी मैं क्वेश्चंस आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि लास्ट टाइम हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था कि नलवाड़ी मेले के ऊपर चार नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था बिलासपुर की नलवाड़ी की, तो उसमें भी मैंने आपको बताया था कि किस तरह से आप क्या क्या लिख सकते थे। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली अगर आप एच की तैयारी भी कर रहे हैं या उसके बारे में सोच रहे हैं तो आपको वहाँ पर भी हेल्प ज़रूर मिलेगी। आगे पूछते हैं the main crop of district Hamirpur of Himachal Pradesh. तो ये पूछते हैं कि हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर ज़िले की मुख्य फसल क्या है।
तो इस क्वेश्चन को वैसे ऐसे क्वेश्चन पूछे नहीं जाते क्योंकि इनका कोई स्टैंडर्डाइज सोर्स नहीं है तो इस तरह के क्वेश्चन रिपीट नहीं होते। परंतु आंसर की मैं इसका आंसर हम बता देते हैं आपको कि क्या दिया गया था। तो इसका आंसर था ऑप्शन सी मेज यानी कि मक्का। मक्का जो है वो डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर की मेन क्रॉप बताई गई है आंसर की के अकॉर्डिंग। अगर हम बात करें कि मक्का कौन सी फसल है, ये क्या रावी क्रॉप है या फिर खरीफ क्रॉप है, तो मैंने एक वीडियो में आपको रावी और खरीफ के बारे में डिटेल में बताया था। अगर आपको ध्यान हो तो मक्का जो है वो खरीफ क्रॉप का टाइप है। तो खरीफ क्रॉप्स में आपके पास क्या क्या आते हैं, एक तो आपके पास मक्का आ जाता है, बाजरा यहाँ पर आपके पास आ जाता है, सोयाबीन आपके पास आ जाती है, कॉटन आपके पास आ जाता है। अगर हम रावी क्रॉप्स की बात करें तो उसमें व्हीट यानी कि गेहूँ आपके पास आ जाता है, और ये जो राइस है ना, राइस भी खरीफ क्रॉप है। खरीफ के बाद रबी क्रॉप्स देखिए आप, इसमें व्हीट आ जाता है, आपके बार्ले आ जाता है, मस्टर्ड आपका यानी कि सरसों इसमें आ जाता है। तो ये सब आप बेसिक बेसिक याद रखिए। आगे पूछते हैं, ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर पूछा गया है first women first women black belt in karate from Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश से कराटे में ब्लैक बेल्ट प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? क्वेश्चन नंबर 114 का option D none of these जो है वो सही आंसर है। अगर इस क्वेश्चन की बात करेंगे तो आपको पता है किताबों पर तो आपको ये पढ़ने को नहीं मिलेगा। अगर आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे तो एक ही चीज़ वहाँ पर आएगी कि प्रीति चौहान जो कि नेरवा से संबंध रखती हैं, उन्होंने जो था वो 9 साल की उम्र में ये यंगेस्ट गर्ल बनी थी 2008 में, जब इन्होंने ब्लैक बेल्ट जो था वो कराटे में जीती थी। तो प्रीति चौहान का नाम हम याद रखेंगे, ये यंगेस्ट गर्ल थी जिनको ब्लैक बेल्ट 2008 में मिली थी हिमाचल प्रदेश से। तो अगर हम यहाँ से बात करें वुमेन इन हिमाचल प्रदेश, जैसे कि पहली महिला गवर्नर वो थी शीला कौर, पहली महिला चीफ जस्टिस वो थी लीला सेठ, पहली महिला विधानसभा स्पीकर कौन थी? तो पहली महिला विधानसभा स्पीकर थी विद्या स्टोक्स। यंगेस्ट गर्ल कौन थी जिसने माउंट एवरेस्ट को स्केल किया था हिमाचल प्रदेश से? तो youngest girl to scale Mount Everest वो थी डिक्की डोलमा। डिक्की डोलमा का नाम आपको याद रखना है। सबसे पहली बार परशुराम अवार्ड जो था वो किसको दिया गया था? तो वो सुमन रावत को दिया गया था। तो ये आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट याद रखिए। आगे पूछते हैं Himachal Bhavan at present is housed in building known as. तो वर्तमान में हिमाचल भवन, हिमाचल भवन जो है वो किस भवन में स्थित है? तो हिमाचल भवन किस भवन में स्थित है? इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा? 115 का जो है वो सही आंसर है option C Banskot, option C सही आंसर है। पिछले कल अगर आपको ध्यान हो तो हमने पीटरहॉफ के बारे में बात की थी। पीटरहॉफ के साथ हमने Indian Institute of Indian Institute of Advance Study, जिसको वाइस रेगल भी कहा जाता है, उसके बारे में भी बात की थी। फिर एक कमेंट भी आया था कि बांसकोट में, बांसकोट के बारे में भी थोड़ा सा बता दीजिए। तो जिसने भी कमेंट किया था आज उन्हीं की मन की पूरी हो गई। अब बांसकोट के बारे में अलग से क्वेश्चन ही आ गया। अगर हम प्रेजेंट टाइम में बांसकोट की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर क्या है, गवर्नर का रेजिडेंस है, इसको हिमाचल भवन कहते हैं। देखो ये जो बांसकोट था ना, ये 1966 तक जो था वो पंजाब सरकार का जो था वो राजभवन भी रहा यहाँ पर। फिर जब ये हिमाचल के पास आया तो हिमाचल ने इसको स्टेट गेस्ट हाउस बना दिया। फिर स्टेट गेस्ट हाउस इसको बना दिया गया, परंतु बाद में चलकर जो था यहाँ पर राजभवन आप कह लीजिए, हिमाचल भवन कह लीजिए, उसको हिमाचल भवन बना दिया गया, गवर्नर का रेजिडेंस। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि ये पंजाब के साथ भी रिलेटेड है। ना ही आगे पूछा जाता है which place in Himachal Pradesh is called Ajanta of Himalaya. तो अजंता किसको कहा जाता है? अजंता कहा जाता है ताबो को। अब ताबो को कहा जाता है Ajanta, Tabo monastery, none of these, option D सही आंसर है, इसको कहा जाता है अजंता। अगर आपसे पूछा जाए कि एलोरा किसको कहा जाता है, तो एलोरा कहा जाता है मसरूर रॉक कट टेम्पल को। मसरूर रॉक कट टेम्पल जो है उसको एलोरा ऑफ हिमालय कहा जाता है और अजंता कहा जाता है आपका ताबो मोनेस्ट्री को। अगर ताबो मोनेस्ट्री की बात करेंगे तो ये 996 एडी में बनी थी। इसको बने हुए 1000 वर्ष पूरे हो गए थे 1996 में। 1996 में इसको बने हुए 1000 वर्ष इसने पूरे कर लिए थे। ये कहाँ पर स्थित है? ये लाहौल स्पीति में स्थित है। बाकी क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करके बता दीजिए कि ससुर गोम्पा कहाँ पर स्थित है। ससुर गोम्पा कहाँ पर स्थित है ये आप कमेंट करके बताइए। आगे पूछते हैं, where is the largest fish farm of Asia located in Himachal Pradesh. तो हिमाचल में लार्जेस्ट फिश फार्म कहाँ पर स्थित है? ये जो लार्जेस्ट फिश फार्म है, मछली मत्स्य फार्म है, ये देओली में स्थित है। ऑप्शन ए सही आंसर है। देओली कहाँ पर पड़ता है? बिलासपुर में पड़ता है। बिलासपुर के घाघस के समीप देओली पड़ता है। अगर exam में पूछा गया था एक बार क्वेश्चन कि देओली कौन सी खड्ड के किनारे स्थित है, देओली अड़ी खड्ड के किनारे स्थित है। अड़ी किसकी सहायक है? अड़ी जो है वो सतलुज में जाकर आगे मिलती है। यहाँ से आप इतना ही याद रखिए। आगे पूछा गया है क्वेश्चन में, what is the altitude of Kinnar Kailash mountain. तो किन्नर कैलाश की एल्टीट्यूड आपसे पूछा गया है। अगर किन्नर कैलाश के एल्टीट्यूड के बारे में बात करें तो इसका जो एल्टीट्यूड है वो है 6500 मीटर। ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब 6500 मीटर जो है इसका एल्टीट्यूड है, ये किन्नौर में पड़ता है मुख्य रूप से। उसी तरह हमने और भी ऐसी पीक्स जो था वो डिस्कस की थी या फिर माउंटेन हमने डिस्कस किए थे, तो उनका एल्टीट्यूड भी एक बार आप जान लीजिए। श्रीखंड के बारे में याद रखिए, श्रीखंड जो कि कुल्लू में स्थित है, इसका एल्टीट्यूड है पाँच हज़ार एक सौ बयासी, five thousand one hundred eighty two metre जो है वो श्रीखंड का एल्टीट्यूड है। नरसिंह टिब्बा आपने पढ़ा था, तो नरसिंह टिब्बा का एल्टीट्यूड है three thousand seven hundred thirty metre, तीन हज़ार सात सौ तीस मीटर नरसिंह टिब्बा जो कि चंबा में स्थित है उसका एल्टीट्यूड है। गौरी देवी का टिब्बा का एल्टीट्यूड है 4030 मीटर, ये भी चंबा में स्थित है। आगे तो आसान ही क्वेश्चन है, आगे पूछा गया है Himachal Pradesh became part C state in which year. तो हिमाचल प्रदेश भाग सी राज्य कब बना था? ये 1951 में बना था। Option D none of these इसका सही आंसर है। अब 1951 में ये बना भाग सी राज्य। हिमाचल प्रदेश के बारे में हमने कल ही जाना था कि 1948 में क्या हुआ था, हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था। एग्जैक्टली हिमाचल डे कब मनाया जाता है ये आप कमेंट करके बता दीजिए।
अच्छा, इससे पहले कि हम इस क्वेश्चन के बारे में कुछ और भी डिस्कस करें, अगर अभी तक आपने हमारा नया चैनल और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो उन दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। इन दोनों पर ही आपको important information time to time देते रहते हैं हम, तो इन दोनों को ज्वाइन कर लीजिए अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है। अब कंटिन्यू करते हैं हिमाचल के बारे में जानना थोड़ा सा। तो क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश कब बना? तो 1956 में ये केंद्र शासित प्रदेश बन गया था। 1956 से लेकर 1971 तक ये केंद्र शासित प्रदेश रहा और 1971 में इसको जो था वो पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया था और ये भारत का 18वें नंबर का राज्य बना था। कौन से नंबर का राज्य? 18वें नंबर का राज्य बना था। जब 25 जनवरी 1971 को इसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला, तब उस टाइम जो था इसके पहले गवर्नर कौन बने थे, पहले राज्यपाल कौन बने थे? तो उस टाइम पहले राज्यपाल बने थे एस चक्रवर्ती। तो ये सब आप बेसिक बेसिक क्वेश्चन याद रखिए हिमाचल के बारे में। क्वेश्चंस exam में रिपीट होते हैं, चाहे डायरेक्टली होंगे इनडायरेक्टली होंगे, और आपको हेल्प मिलती ज़रूर है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.